हेलो गाइस, तो बहुत दिनों के बाद मैं ये वीडियो फाइनली बना रही हूँ। I am really very sorry कि बहुत बड़ा हॉलीडे लिया था मैंने, बहुत सारे वीडियोस पेंडिंग है जो बनाने हैं। इसमें मैं बताने वाली हूँ आपको माई थर्ड ईयर जर्नी। तो लेट्स स्टार्ट। लेकिन शुरुआत में ही बता देती हूँ आपको कि जो भी पॉइंट्स जो मुझसे रह जाएंगे, आपको लगता है ये रह गए या फिर कोई डाउट है, क्वेश्चन है, वो प्लीज़ आप कमेंट सेक्शन में कमेंट ज़रूर कर सकते हो। And let me tell you, मैं अपने घर पे हूँ और मेरा छोटा भाई है, वो वहाँ पे कलेश कर रहा है, तो वो थोड़ा साउंड आएगा, प्लीज़ इग्नोर that. तो सबसे पहले तो मैं अपनी जर्नी की स्टार्टिंग ऐसी कर रही हूँ भाई कि सेकेंड ईयर जो हमारा था वो कंप्लीट हो चुका था ऑलमोस्ट सिर्फ नाइन मंथ्स में, जो कि होता है हमारा ट्वेल्व मंथ्स का, ठीक है, वो कंप्लीट हो चुका था नाइन मंथ्स में। और फिर थर्ड ईयर तो फटाक से चालू हो चुका था। तो मतलब इट वॉज अनबिलीवेबल कि भाई सेकेंड ईयर भी ख़त्म हुआ, थर्ड ईयर भी ख़त्म होने को आया, अभी अब ख़त्म भी हो गया। मतलब इट वॉज कि फर्स्ट डे कहा, फर्स्ट डे जो था कॉलेज का वो और आज का दिन, तीन साल बीत गए, ऐसा तो सबसे पहले क्वेश्चन आया ये वीडियो बनाने से पहले। लेकिन हाँ, थर्ड तीन ईयर तो ऐसे ही गए, अब हम फाइनल ईयर के स्टूडेंट्स हैं। तो थर्ड ईयर में क्या क्या हुआ, कैसे कैसे, मतलब हमारे कॉलेज में क्या एक्सपीरियंस था थर्ड ईयर के रिगार्डिंग, वो आपको मैं इस वीडियो में शेयर करने वाली हूँ। तो सबसे पहले थर्ड ईयर में हमें सब्जेक्ट्स थे, हमारी बैच लास्ट है जहाँ पे आ, मतलब हमारे बैच के बाद में जो पोर्शन है वो चेंज हो चुका था। तो हमारे जो सब्जेक्ट्स थे थर्ड ईयर के लिए वो थे अगतंत्र, चरक उत्तरार्ध, स्वस्थवृत्त, पीडियाट्रिक, गायनेकोलॉजी का गायनेकोलॉजी एंड ऑप्स, ठीक है। तो ये जो सभी सब्जेक्ट्स है, ये नाम से ही आपको पता चल जाएगा कि यार ये सभी प्रैक्टिकल है, प्रैक्टिकल है, इसलिए इंटरेस्ट ऑटोमेटिकली डेवलप हुआ सबसे पहले तो। सेकेंड चीज़, हमें ऐसा लग रहा था कि लेक्चर्स नहीं होंगे बिकॉज टीचर्स लोग भी पेशेंट वगैरह चेक करने में बहुत बिजी होते हैं, पोस्टिंग्स वगैरह तो रहती है हमारी, लेकिन बिजी होने की वजह से नहीं होंगे ऐसा लगता था। लेकिन आई टेल यू, इतने लेक्चर्स हुए इस साल, इतने कि हमने एक्सपेक्ट भी नहीं किया था। हमें लगा था कि बंक मारेंगे, बहुत फ्री पीरियड्स मिलेंगे, लेक्चर्स नहीं होंगे, लेकिन इतने सारे लेक्चर्स हुए, पोस्टिंग्स हुए कि पूछो मत। और उससे हमें बहुत ज़्यादा फ़ायदा हुआ। इट लिटरली मुझे तो बहुत फ़ायदा हुआ। मेरा जो इंटरेस्ट डेवलप हुआ है, स्पेसिफिकली मुझे गायनेक और पीडियाक में बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट डेवलप हुआ by seeing the small childrens, the patients, the pregnant ladies, ये सब कुछ केसेस देख के। शुरुआत में जब एक दो केसेस देखे मैंने, तभी मेरी क्यूरियोसिटी बहुत ज़्यादा बढ़ रही थी और मुझे उसी टाइम पे बहुत ज़्यादा पढ़ना था, ये पढ़ना है, वो पढ़ना है, ये क्यों हुआ, ये कैसे हुआ, कब हुआ। केस देखने के बाद जो क्वेश्चंस आते हैं और सर लोग जो क्वेश्चंस पूछते हैं पोस्टिंग में, तो उसके बाद में ऑटोमेटिकली यू थिंक कि नहीं ये मुझे पढ़ना है, ये मुझे पढ़ना ही चाहिए। तो ऐसे ही शुरुआत हुई। और उसके बाद में देखो हमारा टाइम टेबल कैसे था। सुबह मतलब आ, सात दिन में से चार दिन जो है हमारी पोस्टिंग रहती थी। एक दिन मतलब हमारी हमारे बैच ए थी, तो हमारी ए बैच की जो मंडे को थी वो स्वस्थवृत्त की पोस्टिंग थी।
ट्यूसडे को अगत तंत्र, अगत तंत्र मीन्स टॉक्सिकोलॉजी, ओके, अगत तंत्र की थी। और फिर वेनसडे को हमारी गायनेकोलॉजी की थी और थर्सडे को लास्ट को हमारी पेडियाट्रिक की थी। तो ये पोस्टिंग में क्या होता है, तो पोस्टिंग में बेसिकली हमें वहाँ पे नॉर्मल बुक लेके जाना होता है। वहाँ पे जो पेशेंट्स होते हैं उनको उनकी केस, उनकी हिस्ट्री सब स्टडी हमको करना पड़ता है। और फाइनली जब मतलब हमारा जो पोस्टिंग था वो चालू चालू होता था टेन टेन फिफ्टीन के अराउंड। तो जब पोस्टिंग ख़त्म होता था, मतलब पोस्टिंग ख़त्म होना मतलब कि जब सर लोगों का ब्रेक होता है, मतलब वो अराउंड इलेवन फिफ्टीन, इलेवन थर्टी या फिर ट्वेल्व बजे तक जितने पेशेंट्स है उसके हिसाब से। तो वो जब पेशेंट्स वहाँ पे जब ख़त्म हो जाते हैं मैक्सिमम, तो सर लोग हमें बुला के फिर वो बोलते थे कि ये ऐसी केस है, यहाँ पे आप क्या, आपको क्या लगता है। तो वो वहाँ पे लेक्चर्स होते थे, वो लिटरली वहाँ पे पोस्टिंग्स में भी लेक्चर्स होते थे रिगार्डिंग द केस, जो केस आया है। फॉर एग्जाम्पल सपोज एक लेडी है जिसका केस मिनोरेजिया का है, तो surely the sir will give you some points, lectures, questions उसके ऊपर भी पूछेंगे। तो surely curiosity, out of curiosity आप जाके वो पढ़ेंगे। तो ये बेसिकली मैंने गायनेक का बता दिया एक एग्जाम्पल। ऐसे ही सेम स्वस्थ वृत्त के लिए होता था। स्वस्थ वृत्त में योगा भी है, तो वहाँ पे योगा का भी प्रैक्टिकल होता था हमारा। टॉक्सिकोलॉजी को इतना ज़्यादा नहीं, लेकिन टॉक्सिकोलॉजी के जो लेक्चर्स हुए वो एक से बढ़कर एक थे। जो सर ने हमें टॉक्सिकोलॉजी सिखाई है भाई, बहुत बहुत इंटरेस्ट डेवलप हुआ उनकी वजह से। And I really thank him, but he is the literally best, he is the best one and he has encouraged me, at least me, कि आगे बढ़कर तुम्हें चुप नहीं रहना है, तुम्हें कुछ ना कुछ तो करते रहना है, पढ़ते रहना है, हमेशा पढ़ते रहना है। The person that he taught me, gynaecology के सर जो थे वो बहुत ही नॉलेज पर्सन था, मतलब हैट्स ऑफ टू उनके भी इतना नॉलेज था, उतना आयुर्वेदिक और मॉडर्न दोनों का इतना नॉलेज था उस पर्सन को कि पूछो मत। उनका नाम कटक दौंड सर है। तो literally he is my favourite sir और बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्ट है, बहुत ज़्यादा। और उन्होंने जो लेक्चर्स लिए वो भी एक से बढ़कर एक थे। And this year has really impressed me and encouraged me कि नहीं भाई तुझे बहुत ज़्यादा पढ़ाई करनी है, तुझे बहुत सारे केसेस देखने हैं। इस साल मैंने जो पेशेंट देखे उसके बाद में मुझे समझ में आया है कि नहीं भाई बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है इस दुनिया में, और जो डॉक्टर अच्छा, जो डॉक्टर बहुत नॉलेजेबल होगा, जिसका बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस होगा, जो अपना काम लॉयली ऑनेस्टली करता है, सिर्फ पैसे के पीछे नहीं भागेगा, वही सर्वाइव करेगा यहाँ पे। क्योंकि experience is very most important thing here. क्योंकि एक पेशेंट आया आपके पास, उसका एक प्रॉब्लम है, ठीक है, आपने आज एक दिन चेक किया, उससे पैसे लिए, लेकिन अगर उसका जो दर्द है, उसका जो पेन है वो कम ही नहीं है हुआ, तो वो नेक्स्ट टाइम आपके पास आएगा ही क्यों? नहीं आएगा ना। तो वो श्योरली जाएगा नेक्स्ट डॉक्टर के पास। और अगर उसे वहाँ पे ज़्यादा अर्ली इफेक्ट आया तो surely he will do the mouth publicity कि नहीं ये वाला डॉक्टर के पास मैं गया था लेकिन उससे मुझे ज़्यादा कुछ इफ़ेक्ट नहीं हुआ है और ये वाला अच्छा है। तो इस फाइनल थर्ड ईयर में मैंने ये सभी प्रैक्टिकली चीज़ें जो है वो अच्छे से पढ़ी, एक से ज़्यादा एक से बढ़कर एक लेक्चर्स हुए एक्चुअली, और सभी सब्जेक्ट्स के लेक्चर बहुत ही सही थे। उस टाइम पे बहुत फ्रस्ट्रेटेड लगता था, मतलब यार क्या है ये फालतू, इतना कहाँ पे स्ट्रेस होता है ऐसा लगता था। लेकिन अब जब थर्ड ईयर फाइनली ख़त्म हो चुका है, I am thankful to all the teachers friends कि यार सच में बहुत ही अच्छा थर्ड ईयर गया। और उसके बाद में हमारी दिसंबर में एग्ज़ाम थी, तो उसके पहले हमें एक पंद्रह बीस दिन की पीएल मिली थी। तो चलो उसके एग्ज़ाम्स के बारे में भी थोड़ी बात कर लेते हैं। तो एग्ज़ाम्स में मोस्टली क्या करते हैं, हाँ स्टूडेंट्स, बहुत सारे ऐसे बच्चों का कहना भी है कि जो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस है सिर्फ उतने करके जाओ। लेकिन I will tell you कि हम लोग जो है वो डॉक्टर बनने वाले, एक क्वेश्चन छोड़ रहे हो आप, ठीक है एग्जाम के व्यू से आप कुछ तो ऐसा प्रिपेयर कर रहे हो, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि भाई एक पॉइंट छोड़ रहे हो लेकिन उस पॉइंट का पेशेंट आने वाला नहीं है आपके पास, ऐसा तो नहीं है, वो आ सकता है, उस डिसीज़ को लेकर आ सकता है। तो अगर आप अभी नहीं पढ़ोगे तो जब आपको फर्दर डीप में पढ़ना है, एम डी एम एस में जो भी डीप में पढ़ना है, तब क्या करोगे? तो इसीलिए एग्ज़ाम के टाइम पे बहुत लोगों ने ऐसा मतलब ट्राई किया कि जो बाकी के पॉइंट्स है सिर्फ एक बार रीड कर लिया और जो प्रीवियस ईयर वाले हैं वो ज़्यादा रटा मार लिए थे। लेकिन मैंने सभी चीज़ें, मी एंड वैभव बोथ, हमने एक साथ ही पढ़ाई की थी, तो दोनों, हम दोनों ने सभी चीज़ें कवर की थी। हमने कुछ ऐसा रट्टा वगैरह नहीं मारा था, लेकिन सभी चीज़ें हमने उतनी बार ही पढ़ी थी। तो मतलब हमारा कैसा होता था, बहुत स्ट्रेस आया था यार, लेकिन एग्ज़ाम के टाइम पे इतना स्ट्रेस था कि पूछो मत। और पता है एक मज़ेदार बात क्या थी, हमारे जो दो पेपर थे उनको एक एक दिन की छुट्टी थी, पीडियाक के लिए एक ही दिन की छुट्टी थी, और सिलेबस इतना था, इतना सिलेबस था कि हमें जब सिलेब हमने टाइम टेबल जब देखा था तभी हमारा क्वेश्चन सबके माइंड में एक ही क्वेश्चन कि पीडियाक कैसे कवर होगा, कैसे कवर होगा, लेकिन हमने कवर किया। और सबसे मज़ेदार बात यह है कि जिस पेपर के लिए दो तीन दिन छुट्टी थी उस दिन वो उस पेपर के लिए पूछो, मतलब पेपर के पहले ऐसा लगता था, पेपर के पहले हम सोचते थे कि दो तीन दिन मैंने क्या किया, ये सब रह गया तो दो तीन दिन मैंने क्या किया। तो मुझे इस साल ये अच्छा लगा कि जो पेपर के लिए एक दिन छुट्टी होती है ना, उसकी पढ़ाई ज़्यादा होती है और अच्छे से होती है। तो ये एक एक्सपीरियंस था, लेकिन बहुत स्ट्रेस था, सच में बहुत स्ट्रेस था। लेकिन एक बात मैंने इस एग्ज़ाम में की है, वो बताएं, स्ट्रेस था तो स्ट्रेस कम करने का ऑप्शन ये नहीं है कि दिन भर आप टाइम पास करो और नाइट मार के फिर बोलो कि मैंने रात भर पढ़ाई की है, ऐसा इसका कुछ भी फ़ायदा नहीं है। I am a yoga student, मतलब मैं योगा प्लेयर हूँ, मुझे मेडिटेशन योगा के बारे में बहुत ज़्यादा अच्छे से मालूम है।
मैं सबको यही बताती थी कि भाई तुम सुबह कितनी बजे उठते हो, चार बजे उठो, पाँच बजे उठो, लेकिन रात की नींद जो छः घंटे की मिनिमम, एग्ज़ाम के टाइम पे छः घंटे की मिनिमम नींद आपकी होनी चाहिए। And I followed that very strictly. और मैं फर्स्ट ईयर से ये फॉलो करती हूँ कि छः घंटे की नींद होनी ही चाहिए, क्योंकि जो पेपर में आता है वहाँ पे आप लिख के आती हो, क्योंकि साल भर हम मैंने पढ़ाई की थी और मुझे पता था कि नहीं कुछ भी question out of the previous year आए, आउट ऑफ द मतलब जो मैंने पढ़ा है उसके कुछ अलावा आए तो मैं कुछ ना कुछ तो लिख के आऊँगी, इतना मुझे पता था, क्योंकि मैंने ऑलमोस्ट जो साल भर पढ़ा था, जो मैंने केसेस देखे थे, तो उतना मुझे कॉन्फिडेंस था कि मैं लिख पाऊँगी। तो ये जो है सिर्फ एग्ज़ाम के पहले नहीं आप अचीव कर सकते हो, ये जो कॉन्फिडेंस है ये पूरे साल भर आपको करना पड़ता है। और जब आप पूरा साल साल भर पढ़ाई करते हो, आप केसेस देखते हो, पेशेंट्स देखते हो, तो ऑटोमेटिकली एग्ज़ाम के पहले आपको मतलब चलता है कि नहीं भाई ये जो सभी सब्जेक्ट्स है, अगध है, गायनेक है, ये प्रैक्टिकली है, तो मुझे प्रैक्टिकली नॉलेज है, मैंने पेशेंट्स देखे तो मैं लिख पाऊँगी। ये जो कॉन्फिडेंस होता है, सेल्फ कॉन्फिडेंस, ये तो दिखाना नहीं होता है अपने जो फ्रेंड्स है, क्योंकि वो तो अलग ही फेज़ में रहते हैं। इसलिए उस टाइम पे मैंने मेरी नींद कंप्लीट की थी, टाइम पे खाना खाती थी, और मैंने कोई भी पॉइंट ऐसा नहीं छोड़ा था कि वो प्रीवियस ईयर में नहीं आया है इसलिए मैंने वो छोड़ दिया। मैंने सभी पॉइंट्स मतलब, मतलब मैंने और वैभव ने तो दोनों ने कंप्लीट किए थे, और ये इस, इस बात की मुझे बहुत खुशी है। ठीक है, तो ये जो है वो हमारा एग्ज़ाम का प्रिपरेशन था। और उसके बाद सिर्फ हमें थी पाँच दिन की छुट्टी। तो पाँच दिन के छुट्टी के बाद हमारी थी वाइवा। तो वाइवा में जो लगती है यार, सच में जो वाट लगती है वाइवा में, उसका एक्सपीरियंस तो रिटन एग्ज़ाम में भी गलती से भी नहीं आएगा सीरियसली। जो वाइवा में वाट लगती है ना वो मतलब चलो कुछ नहीं पढ़ना है नहीं है पता ही नहीं रहता है। और उसके बाद था हमारा एनएसएस का कैंप, उसके बाद था हमारा ये फेस्ट गैदरिंग। तो गैदरिंग के बारे में तो मैं अलग से वीडियो डालने वाली हूँ, please watch that video also. तो वाइवा के ड्यूरिंग मुझे याद है, वैसे तो मुझे वाइवा बहुत अच्छे गए, लेकिन एक गायनेक की जो वाइवा थी वो बहुत मतलब बहुत बुरी गई यार। मतलब क्या मतलब हमारे जो कॉन्फिडेंस था, जो मैंने पढ़ा था गायनेक को, मेरा जो कॉन्फिडेंस था कि नहीं मैं आंसर कर पाऊँगी, वैसा हुआ ही नहीं। <laughs> लिटरली जो गायनेक का था वो बहुत ही बुरा गया। तो <laughs> ठीक है फिर हाँ, मेरा रोल नंबर इलेवन है। तो क्या होता है, हमारी जो बैच थी वो ट्वेंटी फाइव की थी, तो ट्वेल्व थर्टीन इलेवन के आसपास जो है वो उनका लंच ब्रेक होता है। तो जो लास्ट लास्ट होते हैं उनको थोड़े कम क्वेश्चंस पूछ के भेज देते हैं। और मेरा वो गुड लक है कि इलेवन के बाद ही कुछ भी हो जाए, इलेवन के बाद ही लंच ब्रेक होता है, क्योंकि लंच करने के बाद वो अलग ही एनर्जी लेके आते हैं एक्सटर्नल, और फिर बहुत सारे क्वेश्चंस पूछते हैं। तो एक ही मेरी गॉड से प्रार्थना थी कि भाई लंच ब्रेक से पहले, लंच ब्रेक से पहले, और हो गया। मतलब मेरा सिर्फ अगद नहीं, अगद का एक्चुअली मेरा स्वस्थ वृत्त, यस, स्वस्थ वृत्त का मेरा सिर्फ लंच के बाद हुआ, लेकिन वो भी अच्छा गया। एक्चुअली स्वस्थ का बहुत टेंशन था, वो भी अच्छा गया। पीड़ित का भी अच्छा गया था मेरा वाइवा। और वाइवा के बाद था हाँ हमारा एनएसएस का कैंप। उसके जो एनएसएस कैंप में जो हमें रहता है वो स्पेसिफिकली क्या करना पड़ता है कि अ, <clears throat> एक गांव अलॉट किया जाता है, एक एरिया। तो इस टाइम पे कौन सा गांव था वो भी मुझे याद नहीं है। हाँ, तो वहाँ पे जाके सिंपली आपको सर्वे लेना है कि आपके घर में कितने लोग रहते हैं, उनका एज क्या है, उन्हें शुगर है, बीपी है, आपके घर में वॉशरूम्स है, और फिर वैक्सीन लिए है कि नहीं लिए है, और बाकी अगर कोई प्रॉब्लम है तो कब से है। ये सब चीज़ें हमें उस सर्वे में कलेक्ट करके जो हेड ऑफ द एरिया रहता है, मतलब जो उस गांव का हेड रहता है सरपंच, तो उन्हें वो हैंड आउट करने देते हैं। तो वो एक अलग एक्सपीरियंस था एनएसएस का। वो ये हमारा सेकेंड टाइम था। लास्ट ईयर भी हम करनाल करके गांव है वहाँ पे गए थे, और इस साल हम पद्माड़े, यस हाँ, पद्माड़ करके गांव है वहाँ पे गए थे, वो भी अच्छा एक्सपीरियंस था। और फिर सुबह हम वहाँ पे जाके सर्वे करके आते थे, और फिर चार बजे हमारी डांस प्रैक्टिस रहती थी, क्लास का डांस। और क्लास में ऐसे पचास के पचास, फोर्टी एट है हमारी स्ट्रेंथ एक्चुअली, अभी दो लोग नहीं है अभी, फोर्टी एट के फोर्टी एट ऐसे नमूने भरे पड़े हैं, ऐसे नमूने भरे पड़े। एक लेट आता है, एक को स्टेप्स नहीं पसंद पड़ते, एक स्टेप्स नहीं करता है, एक फ़ोन पे बिजी रहता है, एक बोलता है नहीं मुझे ये पोजीशन नहीं चाहिए, एक अलग एक अलग। तो ये जो फोर्टी एट नमूने रहते हैं ये सब देखने में बहुत मज़ा आया। लिटरली जो गैदरिंग मैंने एक्सपीरियंस किया है वो आपको मैं श्योरली एक अदर वीडियो में बताना चाहती हूँ। और इस वीडियो में मैंने बहुत बक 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 की है, लेकिन जो आपको पूछना है वो अगर मुझसे रहना कहना रह गया हो, इसमें सिर्फ मैंने एक्सपीरियंस बताया अपना, मैंने जो इस साल देखा है वो ही बताया है। बुक्स वगैरह की अगर आपको श्योरली इंफॉर्मेशन चाहिए होगी तो मैं आपको श्योरली इसके कमेंट में बता दूंगी या फिर एक अलग वीडियो पोस्ट करती हूँ, ठीक है। Thank you and all the best.